Corruption Perception Index के बारे में हम लोग जानेंगे। यह इंडेक्स 2021 का है, जिसे कि पब्लिश्ड 25 जनवरी 2022 को किया गया है। सबसे पहला जो क्वेश्चन है कि करप्शन Perception Index किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो आंसर है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा। और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का जो सेक्रेटेरिएट है वो है बर्लिन में। करप्शन Perception Index जो है यह बताता है कि कौन कंट्री जो है सबसे कम करप्ट है और कौन कंट्री सबसे ज्यादा करप्ट है। तो अकॉर्डिंग टू 2021 इंडेक्स डेनमार्क जो है सबसे कम करप्ट कंट्री है, अर्थात कि सबसे अच्छा कंट्री विश्व में कौन है? डेनमार्क है। डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड को 88 स्कोर मिला हुआ है 100 पॉइंट में। हमारे इंडिया को 40 स्कोर मिला हुआ है, अर्थात कि इंडिया जो है मिडिल कंट्री के बीच में कहीं लाई करता है, अर्थात कि यहाँ पर करप्शन होते हैं। और जो सबसे ज़्यादा करप्ट कंट्री है वो हम लोग देखेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे पाकिस्तान को 28 मिला हुआ है 100 में और रशिया को 29 मिला है, अर्थात कि रशिया और पाकिस्तान में मैक्सिमम करप्शन होती है। और विश्व का जो सबसे ज़्यादा करप्ट कंट्री है वो है साउथ सूडान, अर्थात कि यहाँ पर लोगों का जीना कितना मुश्किल होगा आप इमेजिन करके देखिए कि हमारे इंडिया को 40 स्कोर मिला हुआ है 100 में, तो हम लोग जानते हैं कि हमारे यहाँ कितना करप्शन होता है। तो आप इस बेसिस पर इमेजिन कर सकते हैं कि साउथ सूडान का क्या हाल होगा। तो हम लोगों ने अभी तक इस वीडियो में यह जानने की कोशिश की कि जो करप्शन Perception Index है वो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा जारी किया जाता है, जिसका सेक्रेटेरिएट बर्लिन में है। और नेक्स्ट जो है हम लोगों ने स्कोर देखा कि सबसे जो अच्छा कंट्री है विश्व का वो है डेनमार्क, हमारे इंडिया को 40 स्कोर मिला हुआ है। और जो सबसे ज़्यादा करप्ट कंट्री है वो है साउथ सूडान। तो ये पॉइंट हमें जान लेना होगा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पर 180 कंट्री का स्कोर किया गया है, जिसमें कि ये बताया गया है कि जो सीपीआई है यानी कि करप्शन Perception Index वो जीरो से 100 स्केल को यूज करता है। जीरो का मतलब हो गया कि सबसे बेकार कंट्री, यानी कि वहां पे सबसे ज्यादा करप्शन होता है, जैसे कि साउथ सूडान को 11 स्कोर मिला हुआ है। और 100 का मतलब हो गया कि बहुत अच्छा कंट्री जहां पर कि कुछ भी नहीं है, वहां पे करप्शन नाम मात्र की है, लेकिन ऐसा कोई कंट्री नहीं है। 88 स्कोर मिला हुआ है डेनमार्क को, अर्थात कि वहां भी कुछ इक्का दुक्का हो जाते होंगे। तो करप्शन Perception Index जो है वो जीरो से 100 स्केल यूज करता है। जीरो का मतलब हुआ हाईली करप्ट और 100 का मतलब हुआ वेरी क्लीन कंट्री। यदि रीजन वाइज हम लोग देखें तो रीजन वाइज में बताया गया है कि जो वेस्टर्न यूरोपियन कंट्री हैं, जिसमें कि यूरोपियन यूनियन आता है, ये सबसे अच्छा कंट्री है और जो सब सहारन अफ्रीकन कंट्री हैं, ये सबसे करप्ट कंट्री के लिस्ट में है। तो हम लोगों को इस वीडियो में इतना ही जानना था करप्शन Perception Index के बारे में, जो कि हमारे point of examination point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट्स रहेंगे और ये करंट अफेयर में आएंगे।